साउच से लेकर बॉलिवुड में आए दिन कई जोडिया बनती और बिगरती हैं उनमे से कुछ जोडिया ऐसी भी होती हैं जिनका एक लंबे समय तक लाव रिलेशन के बाद ब्रेक अप हो जाता है और ऐसा ही साल 2019 से लेकर साल 2020 के बीच कई बार देखा गया इस दौरान साउच से लेकर बॉलिवुड में कई जोडिया तूटी गई और एक दूसर से काफी लंबे समय तक डेट कर रही थी लेकिन इस दौरान किसी ना किसी वज़ा से उन सभी का ब्रेक अप हो गया और रह गई उन सब की ही लाव स्टॉरी बिलकुल अधूरी तो इसलिए आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको साउच से लेकर बॉलिवुड के उन ही छे जोडियों से रूबरू करवाने वाले हैं जुनका एक लंबे रूलेशन के बाद साल 2019 और 2020 में ब्रेक अप हो गया तो आईए जल्दी से बिना देरी किये जान लेते हैं फिर क कौन सी हैं वो तमाम जोडियां अरवास खान और मलाइका अरूडा अभिनिता अरवास खान और अभिनित्री मलाइका अरूडा का ब्रेक अप नहीं बकाईदा डाइवोर्स हुआ है साल 1998 में दोनों ने शादी की थी और एक बेटे के पैरेंट्स तक बन गए थे लेकिन शादी के 18 साल बाद यानिके साल 2019 में दोनों ने अपने रिष्टे को खत्म करते हुए डाइवोर्स कर लिया क्योंकि दोनों के बीच के रिष्टे कुछ अच्छे नहीं चल रहे थे जिसके चलते दोनों ने शादी शुदा होते हुए भी अपने पार्टनर्स ढूंड लिये हैं जहारबास खान मॉडल जॉर्जिया को डेट करने लगे तो वहीं मलाइका काफियर बॉलिवुड स्टार अरजुन कपूर से चल पड़ा दोनों ही अपने नए पार्टनर्स के स साथ काफे खुश थे इसलिए उनके साथ नए जिन्दगी की शुरुआत करने के लिए दोनों ने साल 2019 में डाइवोर्स ले लिया दोनों करीब छे महीनों तक लव रिलेशन में रहे लेकिन छे महीनों बाद साल 2020 की शुरुवात में ही दोनों ने एक दूसरे से ब्रेक अप कर लिया जिसके वजह थी एक दूसरे पर शक करना कि दोनों का किसी और के साथ ही लव रिलेशन चल रहा है उसी वज़ा से दोनों के रुष्टे में दरार आई और दोनों ही साल 2020 की शुरुवात में ब्रेक अप कर अलग हो गए जिनसे कुछ महीने बाद रुष्टे में अपने माता पिता द्वारा पसंद की गई लड़की से शादी कर घर बसा लिया तो वही रकुल प्रेट सिंग अभी सिंगल है साल 2019 में ब्रेक अप करने वाली जोडियों की लिस्ट में यामी गौतम और पुलकेट समराट की जोड़ी का नाम भी आता है जो फिल्म सनमरे के दौरान मिले थे तब से ही दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे थे लेकिन जब चार सालों के रिलेशन के बाद यामी ने पुलकेट से शादी करने की बाद कही तो पुलकेट ने शादी करने से साफ साफ इंकार करते हुए इनसे ब्रेक अप कर लिया जिसके पीछे की वचाय बाद में यामी को पता चली कि वह उन्हीं चीट कर रहे थे उन्हें एसास हुआ तो उनसे इन्होंने ब्रेक अप कर लिया नमबर चार नयंतारा और प्रभु देवा नयंतारा और प्रभु देवा का भी साल 2019 में ही ब्रेक अप हुआ था जब पिछले करीब 5-6 सालों से एक दूसरे को टेट कर रहे थे एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे इनके बीच के इसी प्यार को देखते हुए सभी लोग तो यही कहा करते थे कि एक दिन दोनों ही जरूर शादी करेंगे लेकिन उन सभी की ख्वाहिशों को पूरा ना करते हुए इन दोनों ने ब्रेक अप कर लिया दोनों ने अपने 5 साल के रुष्टे को किसी कारण वर्ष तोड़ दिया और साल 2019 में ब्रेक अप कर हमीशा के लिए अलग हो गए इस बात का सबूत देते हुए प्रभू देवा ने चुपके से दूसरी लड़की से शादी कर ली है और नय अंतारा से अपना रुष्टा भी खत्म कर दिया साउत के सबसे फ्यारी और मशूर जोड़ी प्रभास और अनुष्का शेटी की जोड़ी भी तूट चुकी है साल 2020 में दोनों का ब्रेक अप हो चुका है जी हाँ ये बात सच है कि इन दोनों ने ब्रेक अप कर लिया है और अब दोनों ने अपनी राहे अलग कर ली है जहाँ पहले खबरी सामने आ रही थी कि दोनों शादी करने वाले है तो वहीं अब खबरी ये आ रही है कि दोनों ने ब्रेक अप भी कर लिया है लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो प्रभास और अनुश्का ही बता सकते हैं जो आगे चल कर प्यार में तब्दिल हो गई और दोनु एक दूसरे को डेट करने लगे लेकिन दोस्तों आपको बता दी कि आप इनके जोड़ी भी तूट चुकी है साल 2020 के बीच में ही ये कपल अलग हो चुका है जिसके पीछे का कारण है कि दोनों एक दूसरे को दो साल तक लव रिलेशन के रहने के बाद भी समझ नहीं पाई थे अब जब इतने समय में एक दोनों एक दूसरे को समझ नहीं पाई वल दोस्तों आपको इन सभी जोडियों में से किस जोड़ी के अलग होने की सबसे ज़ादा दुख हो रहा है आप हमें उसका नाम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं और साथ ही फिल्म जगत से जुड़ी आसी ही मसालेदार खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले